नमस्कार आप सभी को। उत्तर प्रदेश राज्य विशेष की तैयारी करने वाले सभी छात्रों को लेकर हमारा ये कार्यक्रम चल रहा है जिसमें हम पूरे एक वर्ष के घटनाक्रमों को जो है वो रिवीजन के तौर पर देख रहे हैं। और इससे संबंधित अभी तक की आ, शायद चार वीडियो चार एपिसोड आपको प्राप्त हो गए होंगे। ये पांचवा एपिसोड है जिसमें हम चीज़ों को साथ लेकर चल रहे हैं आपकी परीक्षा के संदर्भ में। और यहाँ पे क्योंकि रिवीजन सीरीज है इसलिए हम यहाँ पे किसी भी प्रश्न के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बता रहे। हाँ, ऐसे प्रश्न जिनके बारे में डिटेल जानकारी देनी चाहिए, जिनके बारे में कुछ अतिरिक्त चीज़ें आपको पता होना चाहिए, यदि ऐसे प्रश्न हमारी इस सीरीज में आते हैं तो निश्चित तौर पे आप देख रहे होंगे कि उनके बारे में डिटेलिंग भी की जा रही है, क्योंकि हमारी परीक्षा में अभी काफ़ी समय है और यदि हम सप्ताह में दो एपिसोड भी कर लेते हैं तो भी हम परीक्षा तक शत प्रतिशत जो एक वर्ष का Current Affairs है उसको हम अच्छे से कवर कर पाएंगे। और अभी लगभग ये जो प्रश्नों की सीरीज़ है ये लगातार मैं प्रयास भी कर रहा हूँ कि थोड़ा सा डिटेलिंग भी हो, क्योंकि डिटेलिंग होने में क्या होता है कि 20 प्रश्न 30 प्रश्न में ही आपका लगभग एक घंटा हो जाता है। और यहाँ पे अभी हमारा टारगेट है कम से कम 1000 प्रश्नों को हमें समाप्त करना है। और अभी जो प्रश्न रखे जा रहे हैं इसमें ज़्यादातर जो प्रश्न हैं वो मिसलेनियस टॉपिक से होते हैं, जैसे पुरस्कारों की बात हो गई, नियुक्तियों की बात हो गई, तो वन लाइनर फैक्ट है, उनके बारे में बहुत ज़्यादा विशेष कोई बात नहीं की जा सकती है। इसलिए अभी जो ये सेशन होता है इसमें आप देखते होंगे कि किसी भी प्रश्न के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं होती है। लेकिन जब धीरे-धीरे हम उस तरह के प्रश्नों पे आएंगे कि वहाँ पे डिटेलिंग करना है, विभिन्न संस्थाओं से जुड़े हुए प्रश्न होंगे, तो निश्चित रूप से वहाँ पे आपको डिटेलिंग भी देखने को मिलेगी। तो सिर्फ इतना कहना है कि प्रतिदिन जो आपको ये सेशन मिल रहा है, आपको साप्ताहिक स्तर पे मिल रहा है तो भी ठीक है, यदि सप्ताह में दो दिन पे मिल रहा है तो भी अच्छा है। जो भी सेशन आपको मिल रहा है उसमें चीज़ों को लेकर चलना है, बेहतर तरीके से लेकर चलना है। और बहुत जल्द ही जो ये तो हमने पिछला एक वर्ष का इसमें कवर करने की बात की है, अब जो जनवरी माह से चीज़ें चल रही हैं इसको भी हम आपको उपलब्ध कराएंगे कि जनवरी 2023 से लेकर के 4-5 महीनों का ये जो आपका गैप रहेगा परीक्षा में, इसको भी हम कैसे लेके चलें, तो उसको भी हम यहाँ पे समाहित करेंगे या उसके लिए एक अलग सेशन लेके आएंगे, तो वहाँ पे हम चीज़ों को डिटेल से देखेंगे। आप देखोगे कि बीस में, 20 प्रश्नों का भी यदि सेशन होगा तो वो बहुत ही बड़ा सेशन, आधे घंटे 40 मिनट का सेशन होगा। और प्रयास मैं करूंगा कि इसी सेशन में उसको भी जोड़ा जाए तो चीज़ें आपकी और बेहतर होंगी। इसके अतिरिक्त हमारा Azad UPSC Academy पे हमारा रात्रि 11 बजे प्रतिदिन Current Affairs की Class होती है, जिसमें हम रेगुलर Current Affairs की बात करते हैं। आप वहां भी जुड़ सकते हैं, लेकिन ज़रूरी है क्योंकि आप यूपी से हैं तो आप इसी चैनल पर बने रहें, क्योंकि वहां पे जब हम बात करते हैं तो बिहार के संदर्भ में किस प्रकार से समसामयिक संदर्भों के प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी हम बात करते हैं। तो चलिए प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। बाकी कुछ भी आपके सुझाव होंगे तो आप अपने सुझाव दे सकते हैं, आपके सुझाव सादर आमंत्रित है। तो चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं।
चलिए, पहला प्रश्न आपके साथ दिया है यहाँ पे। प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, पहले बहुत ध्यान से चीजों को देखना है। प्रश्न में पूछा जा रहा है एरो इंडिया 2023 किस शहर में आयोजित किया जाएगा। एरो इंडिया की बात हो रही है। एरो इंडिया एक प्रकार से आप कह सकते हो ऐसी प्रदर्शनी है जिसमें हम अपने हथियारों की, विशेष रूप से जो आप कह सकते हो वायुसेना से जुड़े हुए जो हमारे विशेष रूप से विमान हैं, जो हथियार हैं, उसको हम प्रदर्शित करते हैं, जिससे कि विभिन्न देश जो उसमें भाग ले रहे हैं वो देखें और हम निर्यात जो हमारा है, जो हमारा सैन्य निर्यात है वो थोड़ा सा बढ़ सके। इस संदर्भ में ये प्रदर्शनी आयोजित की जाती है। कहाँ पर आयोजित की जाएगी 2023 में, ये आपको बताना है। चलिए बताइएगा कहाँ पर की जाएगी। आपको बता दें एलहंका एयरबेस आपने नाम सुना होगा, यदि नहीं सुना होगा तो आज सुन लेंगे आप। एलहंका एयरबेस, एलहंका एयरबेस जो है यहीं पर यह प्रदर्शनी आयोजित की जाती है, लगातार कई वर्षों से यहीं पर आयोजित की जा रही है। और जब हम एलहंका एयरबेस की बात करते हैं तो एलहंका एयरबेस आपका पड़ता है बेंगलुरु में, ठीक है। कहाँ पे पड़ता है? बेंगलुरु में ये आपका एयरबेस पड़ता है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ कुछ जानकारी यहाँ पे मैं और आपको दे देता हूँ, क्योंकि बात हो रही है बेंगलुरु की, मतलब सबसे पहली बात कि इसका आयोजन कहाँ पे होगा, बेंगलुरु में किया जाएगा। लेकिन जब बेंगलुरु की बात करते हो तो आपको पता होगा इसरो जो हमारा है, ISRO Indian Space Research Organisation जो है, जिसकी स्थापना 15 अगस्त के दिन हुई थी, 15 अगस्त के दिन हुई थी। किस वर्ष में हुई थी ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। किसने इसकी स्थापना किया था? उनका नाम था विक्रम अम्बला साराभाई, ठीक है, विक्रम अम्बला साराभाई, अम्बला साराभाई द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ये आपको पता होना चाहिए। और कब की गई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को यह स्थापना हुई थी, ये आपको पता होना चाहिए। इसरो के बारे में आपको पता होगा कि इसरो के वर्तमान समय में चेयरपर्सन कौन है, जो आपसे पूछा जा सकता है। यस सोमनाथ हमारे चेयरपर्सन है वर्तमान समय में, यस सोमनाथ। इसके साथ साथ आपको पता होगा कि अभी तक इसरो जो है दो प्रकार के रॉकेट का प्रयोग करता था, एक था आपका था पीएसएलवी, ठीक है, एक था जीएसएलवी। अब इन्होंने एक दूसरा रॉकेट भी बनाया है जो आपको पता होना चाहिए, जिसका नाम है एसएसएलवी। एसएसएलवी का फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। एसएसएलवी का फुल फॉर्म यदि हम बात करें तो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इसका फुल फॉर्म है, ये आपको पता होना चाहिए। और एसएसएलवी क्यों बनाया गया है? विशेष रूप से जो छोटे उपग्रह होते हैं उनको प्रक्षेपित करने के लिए ये बनाया गया है, जिससे कि प्रक्षेपण जो लागत आती है उसको कम किया जा सके, उसको न्यूनतम किया जा सके। इस संदर्भ में इसका निर्माण किया गया है। आपने एक सैटेलाइट सुना होगा आजादी सैट, नोट भी कर लीजिएगा, आजादी सैट। आजादी सैट ये जो सैटेलाइट थी इसको लेकर के यही उड़ा था एस एस एल बी, जो आपका है स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। और आजादी सैट की यदि हम बात करें किसने बनाया है, तो याद रखिएगा स्पेस किड्स इंडिया संस्था द्वारा ये बनाया गया। किसके द्वारा?
स्पेस किड्स इंडिया द्वारा ये बनाया गया है, ये आपको पता होना चाहिए। और स्पेस किड्स इंडिया की जब आप बात करते हो इस एजेंसी, इस स्पेस एजेंसी का, तो उसका एक स्टूडेंट का ये सैटेलाइट था, तो ये आपको याद रखना। किसके द्वारा? स्पेस किड्स इंडिया द्वारा ये तैयार किया गया था आज़ादी सैट। और आज़ादी सैट को लेकर कौन उड़ा था? S S L B small satellite launch vehicle. इतनी जानकारी आपको इसरो के संदर्भ में होनी चाहिए। समसामयिक संदर्भों में क्या चल रहा है उससे जुड़ा हुआ प्रश्न होगा तो वहां पे हम डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, किस राज्य को स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा प्राप्त होगी? क्या बोला जा रहा है? किस राज्य को स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा प्राप्त होगी? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ओडिशा या तेलंगाना, इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। यहाँ पे किसकी बात हो रही है? सबसे पहले sky route aerospace. Sky route aerospace के बारे में कई बार मैंने आपको बताया है, यदि हमारे पुराने छात्र होंगे तो निश्चित तौर पे आपको पता होगा। स्काई रूट एरोस्पेस की जब हम बात करते हैं तो हैदराबाद बेस्ड एक कंपनी है, ठीक है, हैदराबाद बेस्ड एक कंपनी है, ये आपको याद आना चाहिए। और भारत की निजी स्पेस एरोस्पेस निर्माता कंपनी है, भारत की निजी एरोस्पेस निर्माता कंपनी है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और आप जानते हैं भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट, याद रखिएगा, भारत का, भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट, नाम जानते हैं आप? नहीं जानते तो याद कर लीजिएगा। भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट जो था, जिसका नाम आपको नोट करना है विक्रम यस। क्या नाम है? विक्रम यस। विक्रम यस जो कि भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट है। आपको बता दें कि भारत के इस पहले प्राइवेट रॉकेट विक्रम यस का जो निर्माण किया था वो स्काई रूट एरोस्पेस ने किया था, जिसका हेडक्वार्टर आपको हैदराबाद में देखने को मिलता है। जिस मिशन के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया था उसकी यदि हम बात करें तो उसका नाम दिया गया था मिशन प्रारंभ। याद रखिएगा, मिशन प्रारंभ। मिशन प्रारंभ क्या था? मिशन प्रारंभ के अंतर्गत विक्रम यस जो भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट है इसको लॉन्च किया गया था। तो विक्रम यस भी पता होना चाहिए आपको, मिशन प्रारंभ भी आपको पता होना चाहिए, साथ ही साथ स्काई रूट एरोस्पेस के बारे में पता होना चाहिए। अब बात करते हैं इस प्रश्न की कि भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा कहां प्राप्त होगी, तो ये प्राप्त होगी तेलंगाना में। तो ये बी विकल्प आपका सही उत्तर है, तेलंगाना इसका सही जवाब है। आप में से बहुत सारे छात्रों के मुझे मैसेज प्राप्त हुए थे, कुछ लोगों ने कमेंट में बोला था, कुछ लोगों ने टेलीग्राम पे बोला था कि सर थोड़ा सा लिंक करके पढ़ाया जाए, जैसे पढ़ाया जाता है पूर्व में, जैसे Current Affairs कराया जाता था। तो मैं प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि ये पीडीएफ पहले टाइप हो चुकी हैं, ठीक है, तो इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल वाले प्रश्न नहीं थे, इसलिए चीज़ों को लिंक नहीं किया जा रहा है। लेकिन फिर भी आपके कहने के अनुसार, आपके सुझाव के अनुसार आप देख रहे होंगे कि जहाँ पे भी चांस बनता है, जहां पे भी चांस बनता है लिंक का, वो चीज़ें आपको उपलब्ध कराई जा रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है? हाल ही में किस भारतीय जीव विज्ञानी को वर्ष 2022 का UNEP champions of the earth पुरस्कार मिला? बताइएगा, किस भारतीय जीव विज्ञानी को वर्ष 2022 का UNEP champions of the earth का पुरस्कार मिला, ये आपको बताना है। चार विकल्प यहाँ पे हैं, पूर्णिमा देवी वर्मन, ममता देवी कौशिक, अहिल्यानाथ वर्मा या रेणुका सिंह गौतम। इनमें से आपको बताना है। फास्ट जवाब दीजिएगा। चलिए बताइएगा इनमें से कौन सा सही है। क्या बोला जा रहा है? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम का चैंपियंस ऑफ the earth पुरस्कार बताइएगा, और किसको मिला है? ये जीव विज्ञानी हैं, भारतीय जीव विज्ञानी हैं, इनका नाम क्या है ये आपको बताना है। चलिए फास्ट जवाब दीजिएगा, इनका क्या नाम है। चलिए सभी को जवाब देना है, सभी को जवाब देना है, बताएं। इनका नाम है पूर्णिमा देवी बर्मन, याद रखिएगा ए विकल्प इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। इसको बता दिया। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना है? कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना है, आपको बताना है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी की बात हो रही है, कोलिंस के बारे में हमने बात किया, कैम्ब्रिज के बारे में बात किया हमने, बताइएगा फास्ट जवाब। और इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, कुछ डिक्शनरियां हैं जिनके बारे में पूछे जाते हैं, जैसे मैरियम वेबस्टर है, पूछी जाती है। तो ये जो डिक्शनरियों वाले प्रश्न है ना, इसको बहुत अच्छे से आपको देखना है। आपको बता दें इन्होंने चुना है होमर को। किसको चुना है? होमर को। सी विकल्प आपका सही उत्तर है। इसको बताइएगा, हाल ही में किस स्टार फुटबॉलर ने मैनचेस्टर यूनाइटेड छोड़ दी है? मैनचेस्टर यूनाइटेड जो क्लब होता था उसको किस फुटबॉलर ने छोड़ दिया है, ये आपको बताना है। फास्ट जवाब दीजिएगा, किसने छोड़ दिया है? किसने मैनचेस्टर यूनाइटेड को छोड़ दिया है, इन चारों में से आपको बताना है। चलिए फास्ट जवाब दीजिएगा, जादौन, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, मार्कस रैशफोर्ड या एंथोनी मार्शल, बताइएगा। इसका सही जवाब है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, सी विकल्प इसका सही उत्तर है। इसको बताइएगा। देखो अभी ये सब फैक्चुअल प्रश्न है, इनमें बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं की जा सकती पुरस्कारों में, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया आपको बताना है। चलिए बताइएगा, डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया?
डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया आपको बताना है। चार नाम यहाँ पे हैं, रितेश अग्रवाल, तिलक मेहता, कविता शुक्ला या रवि कुमार सागर। किसको डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? चले देखो क्या है कि आप जब आप इस सेशन को देखते हैं तो प्रत्येक प्रश्न का जवाब स्वयं से भी नोट करते हुए चलना है। क्यों नोट करते हुए चलना है कि आपका ये सेशन समाप्त होता है, 50 प्रश्नों की प्रश्नों का ये सेशन होता है। जब आपका ये सेशन समाप्त होता है, क्योंकि ये पिछले एक वर्ष के हैं Current Affairs, तो अनिवार्य रूप से इनमें से ज़्यादातर प्रश्नों का जवाब आपको आना चाहिए और उसका मूल्यांकन भी आपको करना है कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका सही उत्तर है रवि कुमार सागर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? क्या बोला जा रहा है? नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? चलिए बताइएगा, भारत की रैंक क्या है? 60वीं रैंक, 28वीं रैंक, 50वीं रैंक या 61वीं रैंक, इनमें से आपको चुनाव करना है। चलिए बताइएगा इनमें से कौन सा सही है। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? चले फास्ट जवाब याद रखिएगा, इसमें भारत की रैंक है 61वीं। चले आगे बढ़ते हैं। और रही बात इसके पीडीएफ की, आपके पूरे के पूरे प्रश्न हो जाते हैं, ठीक है। 1000 प्रश्न की हमने बात की है, हो जाते हैं। उसके बाद मैं पीडीएफ आपको उपलब्ध करा दूंगा, एक साथ सभी प्रश्नों की पीडीएफ उपलब्ध करा दूंगा। एक ही पीडीएफ में मतलब 1000 प्रश्न और उसके आंसर आपके उपलब्ध होंगे। किस देश की संसद ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पारित किया है? किस देश की संसद ने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पारित किया है आपको बताना है। यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या डेनमार्क, इनमें से कौन सा सही है? चलिए बताइएगा। अब जैसे इस प्रश्न के बारे में यदि हम बात करें तो यहाँ पे हम डिटेलिंग कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम डिटेलिंग करेंगे भी, आपको अतिरिक्त जानकारी आपको देंगे। चलिए बताइएगा कौन सा देश है जिसने भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है? आपको बता दें इस देश के साथ हम आ, कुछ सैन्य अभ्यास करते हैं जो आपको पता होना चाहिए। जैसे आस्ट्रा हिंद अभी संपन्न हुआ था, आस्ट्रा हिंद, आस्ट्रा हिंद नामक सैन्य अभ्यास इसके साथ हम करते हैं। ऑस इंडेक्स नामक सैन्य अभ्यास हम इनके साथ करते हैं, ऑस इंडेक्स नामक सैन्य अभ्यास हम इनके साथ करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको बता दें कि यहाँ पे मशहूर सोने की कुछ खाने हैं जिनका नाम दो का मैं बता देता हूँ, काल गुर, काल गुरली और कुलगार्डी, याद रखिएगा काल गुरली और कुलगार्डी, ये सोने की खदानें हैं यहाँ पे जो आपसे पूछी जा सकती हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त आपको बता दें इस देश में ग्रेट बैरियर रीफ आपको देखने को मिलता है और ग्रेट बैरियर रीफ जो देखने को मिलता है ये क्वींसलैंड प्रांत में इसके देखने को मिलता है। याद रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है कि ये तो सबको पता है कि ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे है, ठीक है। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे है सबको पता है, ऑस्ट्रेलिया की हम बात कर रहे हैं, लेकिन किस प्रांत में है ये सबको नहीं पता, तो याद रख लीजिएगा क्वींसलैंड प्रांत के उत्तरी पूर्वी भागों में ये देखने को मिलता है, क्वींसलैंड प्रांत के, ये आपको पता होना चाहिए। इसकी राजधानी क्या है तो आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया में आप जानते हैं मरुस्थल बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे कौन-कौन से मरुस्थल हैं तो याद रखिएगा सैंडी मरुस्थल यहाँ पे ग्रेट सैंडी देखने को मिलता है, विक्टोरिया मरुस्थल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे सिम्पसन मरुस्थल देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे गिब्सन मरुस्थल देखने को मिलता है, ठीक है। इसके साथ साथ यदि हम बात करें तो यहाँ पे एक पर्वतमाला भी देखने को मिलती है और ये जो पर्वतमाला है ये आपको देखने को मिलती है पूर्वी तट पर, जिसका नाम है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और ग्रेट डिवाइडिंग रेंज को एक अन्य उपनाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं ऑस्ट्रेलियाई आल्प्स, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इसी ऑस्ट्रेलियाई आल्प्स या ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से दो नदियां निकलती हैं, एक का नाम है मर्रे नदी और एक का नाम है डार्लिंग नदी। बाद में ये दोनों नदियां जाके मिल जाती हैं एक दूसरे से और फिर इनकी संयुक्त धारा को हम मर्रे डार्लिंग नदी के नाम से जानते हैं, यह भी आपको पता होना चाहिए। आपको बता दें कि इस नदी की घाटी में एक स्थान पड़ता है जिसका नाम है रेविना, रेविरेना, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये क्या है, ये रेविना क्या है, इस नाम से जो इनकी उपजाऊ घाटी है, इन दोनों नदियों की जो उपजाऊ घाटी है उसको रेवेरिना नाम से जानते हैं। आपको यह भी पता होगा, पिछले दिन मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे डाउन्स घास के मैदान भी पाए जाते हैं, डाउन्स नामक शीतोष्ण घास के मैदान भी पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त जब हमने इसके पड़ोसी देश न्यूजीलैंड की चर्चा किया था पिछले दिनों, तो वहां पे भी हमने बताया था कि कैंटरबरी नामक घास के मैदान पाए जाते हैं। तो ये जो घास के मैदान हैं या जो नदियां हैं या जो झीलें हैं वो आपके लिए महत्व, यहाँ पे आयर झील भी आपको देखने को मिलती है। तो कहने का मतलब है कि हमेशा जो है Current Affairs से जीएस को देखना चाहिए। आप पीसीएस की यदि तैयारी कर रहे हैं तो यदि आप जैसे भूगोल हो गया आपका, ठीक है, भूगोल विषय को यदि आप अलग से नहीं भी पढ़ते हो ना, लेकिन समसामयिक संदर्भों में उसको लिंक करके चलते हो ना, तो शत प्रतिशत भूगोल की जो विषय वस्तु है वो आपकी कंप्लीट हो सकती है। जैसे यहाँ पे हमने देखा सिर्फ एक प्रश्न कि भारत ने किसके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया, हमें पता चला कि ऑस्ट्रेलिया के साथ हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया।
उसके बाद हमने क्या देखा, उसके बाद हमने ऑस्ट्रेलिया के बारे में लगभग लगभग जो बेसिक फैक्ट है जो आपको लूसेंट या ऑनलाइनर पुस्तकों में देखने को मिलेगा, उतने लगभग लगभग उसमें से सभी फैक्टों की हमने यहाँ पे चर्चा कर ली है। तो इस तरह से हमें चीज़ों को लेकर के चलना है और जब डेली Current Affairs की हम बात करेंगे तो इसी तरह से चीज़ें उसमें चलती हैं। इसको बताइएगा। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश किस राज्य में आयोजित किया गया, बताइएगा। क्या बात की जा रही है यहाँ पे? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि एक सैन्य अभ्यास है, एकीकृत सैन्य अभ्यास है जिसका नाम है शत्रुनाश, जिसमें हम हमारी सेनाएं ही भाग लेती हैं, उसको किस राज्य में आयोजित किया गया था? राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, उड़ीसा, इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। चलिए बताइएगा। आपको बता दें ये जो राज्य है इसको बोलते हैं खनिजों का अजायब घर, ये आपको पता होना चाहिए। खनिजों का अजायब घर इस राज्य को जानते हैं। यहाँ पे तांबे की एक प्रसिद्ध खान आप, खान आपको देखने को मिलती है झुंझुनू में, और उसका नाम यदि हम बात करें तो बात आती है खेतड़ी की खान, ये भी आपको पता होना चाहिए। और जैसे मैंने झुंझुनू का नाम लिया तुरंत आप पहुंच गए होंगे कि बात हो रही है राजस्थान की। राजस्थान की बात करें तो यहाँ पे कई सारे झीलें आपको देखने को मिलती हैं, जैसे सांभर झील आपको देखने को मिलती है, ठीक है। सांभर के बाद डोंडवाना झील आपको देखने को मिलती है, आपको डेबार झील देखने को मिलती है, आपको डेंगना झील देखने को मिलती है, और यहीं पर पंचमुद्रा भी देखने को मिलती है। तो सांभर हो गया, डोडवाना, डेबार, डेंगना और पंचमुद्रा, ये झीलें हैं जो आपको राजस्थान के संदर्भ में देखने को मिलती हैं। यहाँ पे कई सारे नेशनल पार्क हैं, जैसे रणथंभौर, रणथंभौर नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, सरिस्का नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क देखने को मिलता है। तो कई सारे नेशनल पार्क भी आपको देखने को मिलते हैं और यहीं पर आपको डेजर्ट नेशनल पार्क भी देखने को मिलता है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो आप याद रख सकते हो। तो जब भी मैं, जो रेगुलर हमारे साथ जुड़े हैं उनको लगातार मैं कहता हूं, जब भी आप Current Affairs पढ़ते हो ना, कोई भी ऐसा संदर्भ यदि याद आए, मान लो राजस्थान की बात हो रही है तो राजस्थान के बारे में जितने भी फैक्ट पता है ना वो मन में नहीं याद करना, उसको एक पेज पे फास्ट नोट करते हुए कितना समय लगा, मुश्किल से एक मिनट में आप सारे फैक्ट जो आपको याद है वो नोट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें करोगे, यदि ये एक्सरसाइज करोगे तो निश्चित रूप से Current Affairs से जीके भी आपका और जीएस भी आपका बेहतर होगा और आपको अलग से उतना एफर्ट करने की आवश्यकता नहीं होगी। चलिए इसको बताइएगा। हाल ही में सारंग भारतीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस देश में भारतीय दूतावास द्वारा किया गया? क्या बोला जा रहा है? सारंग भारतीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस देश में भारतीय दूतावास द्वारा किया गया, आपको बताना है। बताइए, सारंग भारतीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस देश में भारतीय दूतावास द्वारा किया गया, आपको बताना है। चलिए, चार यहाँ पे देश दिए हुए हैं, फ्रांस, रूस, सिंगापुर और दक्षिण कोरिया, इनमें से सही कौन सा है आपको बताना है। बताइएगा किस, कहाँ पे हमने सारंग भारतीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया? सारंग नामक भारतीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? आपको बता दें ये जो देश है अभी हाल ही में इसने सी ड्रैगन नामक एक सैन्य अभ्यास था जिसमें बहुत सारे देश सम्मिलित थे, उसमें इसने भाग लिया था, हालांकि भारत भी उसमें सम्मिलित था। इसके साथ साथ आपको बता दें ये जो देश है ये संबंधित है आपके कोरिया प्रायद्वीप से। और जब हम कोरिया प्रायद्वीप की बात करते हैं तो आप जानते हैं कोरिया प्रायद्वीप में दो देश आपके आते हैं। पहला आपका आता है उत्तर कोरिया और दूसरा जो प्रमुख देश आपको देखने को मिलता है वो है दक्षिण कोरिया। एक प्रश्न यहाँ से अक्सर पूछा जाता है कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन कौन सी है, तो याद रखना है यहाँ पे कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को डिवाइड करने वाली जो लाइन है वो अड़तीसवीं समानांतर रेखा है, ये आपको पता होना चाहिए, पूछा जा सकता है, इसको आपको याद रखने की जरूरत है। तो उत्तर कोरिया के और दक्षिण कोरिया के संदर्भ में ये याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए इसको बताइए, हाल ही में जारी वर्ष 2023 की क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला? बताइएगा। 2023 की क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला, ये आपको बताना है। चलिए फास्ट जवाब दीजिएगा, कौन सा स्थान मिला ये आपको बताना है। चलिए क्विक रिस्पॉन्स करें। देखो सभी को जवाब देना है और नोट करते हुए चलना है, ये जरूर ध्यान रखना है कि कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, इसका मूल्यांकन जरूर करना है, तभी इस सेशन का कुछ औचित्य रहेगा। बताएं, आपको याद रखना है इसमें भारत को आठवां स्थान मिला है, बी विकल्प सही उत्तर है। इसको बताइएगा क्या बोला जा रहा है, वर्ष 2022 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? बताएं कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? फास्ट जवाब दीजिएगा, कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखो आपको पता होना चाहिए कि कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार मिला है, क्योंकि ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा जा सकता है, तो इस संदर्भ में आपको याद रखने की जरूरत है। यहाँ पे अर्जुन पुरस्कार के बारे में सिर्फ पूछा जा रहा है, चार विकल्प आपको दिए हुए हैं। निश्चित तौर पे आपने देखा होगा जब पुरस्कारों का वितरण हुआ था तो इसको बहुत अच्छे से आपने कवर भी किया होगा, तो जवाब देना आपका बनता है। आपको बता दें इसमें से 25 खिलाड़ी ऐसे थे जिनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। अब आपके राज्य से जुड़ा हुआ, याद रखिएगा, अब अर्जुन पुरस्कार जिन खिलाड़ियों को मिला है उनमें से आपके राज्य से जुड़ा हुआ यदि कोई खिलाड़ी है तो उसको बहुत अच्छे से जाके देख लेना है, क्योंकि वो आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसको बताइएगा, ई गवर्नेंस पर 25वें राष्ट्रीय सम्मेलन का विषय क्या है? ई गवर्नेंस पर 25वें राष्ट्रीय सम्मेलन का विषय क्या है, बताइएगा।
बताइएगा। ई गवर्नेंस पर 25वें राष्ट्रीय सम्मेलन का विषय क्या है? चार विकल्प यहाँ पे दिए हैं, इनमें से आपको चुनाव करना है। याद रखिएगा इसका है नागरिकों, उद्योग और सरकार को करीब लाना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। साहित्य के जेसीबी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? साहित्य के जेसीबी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? बताइएगा। साहित्य के जेसीबी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? चार नाम यहाँ पे दिए हैं, शिरीन दलवी, अशोक बैंकर, खालिद जावेद या सुमित बसु। बताएं, फास्ट जवाब दीजिएगा, इनमें से सही कौन सा होगा ये आपको बताना है। याद रखिएगा इसका सही उत्तर है खालिद जावेद, सी विकल्प इसका सही उत्तर है। इसको बताओ। देखो इस तरह के जो महत्वपूर्ण दिवस हैं उस संदर्भ में आपको याद रखना है कि महत्वपूर्ण दिवस कुछ याद होने चाहिए आपको। जैसे प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है आपसे पूछा गया है, बताएं। विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? 10 नवंबर को, 14 नवंबर को, 17 नवंबर को, 12 नवंबर को। इन चार तिथियों में से कौन सा सही है विश्व मधुमेह दिवस के संदर्भ में, बताएं। याद रखिएगा प्रत्येक वर्ष हम मनाते हैं विश्व मधुमेह दिवस और ये दिवस होता है 14 नवंबर को। 14 नवंबर को हम प्रत्येक वर्ष विश्व मधुमेह दिवस के रूप में मनाते हैं। इसको बताइएगा। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने ICC men's T twenty world cup का खिताब जीत लिया? आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी की बात हो रही है, किसने जीता है आपको बताना है। आईसीसी के बारे में लास्ट दिन हमने बताया था कि इसका हेडक्वार्टर आपको दुबई में देखने को मिलता है। वर्ष 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। ग्रेग बार्कले वर्तमान समय में ये न्यूजीलैंड के हैं और वर्तमान समय में यही इसके प्रमुख हैं आईसीसी के, ये आपको पता होना चाहिए। और आईसीसी यदि हम बात करें तो वैश्विक स्तर पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है। यदि भारतीय स्तर पर बात करें तो बीसीसीआई का नाम आप सुने होंगे, बीसीसीआई भारतीय क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है। अब बोला जा रहा है कि किसने ये खिताब जीता, तो बताइएगा, क्योंकि क्रिकेट से तो सभी रूबरू होंगे और वर्ल्ड कप की बात हो रही है तो निश्चित रूप से जानकारी होनी चाहिए। किस क्रिकेट टीम ने ICC men's T twenty world cup का खिताब जीता है?
फास्ट जवाब याद रखिएगा, इंग्लैंड ने जीता था, तो डी विकल्प आपका सही उत्तर है। प्रतिष्ठित सुमित्रा चरण राम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? बताएं, प्रतिष्ठित सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? बताइएगा। चार विकल्प आपके साथ हैं, इन चारों विकल्पों में से आपको चुनाव करना है। प्रतिष्ठित सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? याद रखिएगा, ये नाम है उमा शर्मा। ठीक है, जो पुरस्कार है उसको एक जगह नोट कर लीजिएगा तो आपके लिए भी आसानी होगी। यहां पे बोला जा रहा है, हाल ही में किसने अटलांटिक महासागर ओशियन तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र तैयार किया है? क्या बोला जा रहा है? अटलांटिक महासागर ओशियन तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र किसने तैयार किया है? इन चारों में से आपको बताना है। चलिए बताइएगा, फास्ट जवाब दीजिएगा, किसने तैयार किया है? Mary Thorper, Alice Bill Wilson, Moira Dunbar या फ्लोरेंस बॉस्कॉम। चलिए बताइए, किसके द्वारा तैयार किया गया है? अटलांटिक महासागर ओशियन तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र किसने तैयार किया? इनका नाम है मैरी थॉप, थॉरप, थॉपर है, मैरी थॉपर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको बताइएगा। आईएफएफआई 2022 में Indian film personality of the year के रूप में किसे नामित किया गया? पर्सनालिटी ऑफ द ईयर के रूप में किसे नामित किया गया है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइएगा। पर्सनालिटी ऑफ द ईयर के रूप में किसे नामित किया गया है? याद रखिएगा, ये नामित किया गया है चिरंजीवी को। सी विकल्प आपका सही उत्तर है। ठीक है, चलिए, ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है और इससे देखकर, इसको जोड़कर आप इतिहास के कई सारे प्रश्नों को हल कर सकते हो। बताएं, बोला जा रहा है गांधी मंडेला अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया? गांधी मंडेला अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया? आप जानते हैं मंडेला की जब बात करते हो तो नेल्सन मंडेला की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? नेल्सन मंडेला की बात यहाँ पे होती है। नेल्सन मंडेला, नेल्सन मंडेला की बात करें तो ये अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति थे, नोबेल पुरस्कार प्राप्त भी इनको हुआ है। इनकी आत्मकथा है जिसका नाम है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम।
Long walk to freedom इनकी आत्मकथा का नाम है, ये आपको पता होना चाहिए। कहाँ से संबंधित हैं? दक्षिण अफ्रीका से ये संबंधित थे, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा नाम देखने को मिल रहा है महात्मा गांधी। आप जानते हैं महात्मा गांधी जो है अफ्रीका से वापस कब लौटे थे? 9 जनवरी को लौटे थे। और 9 जनवरी को जब ये लौटे थे तो वर्ष कौन सा था? याद रखना है वर्ष, जब महात्मा गांधी की हम बात करते हैं कि कब लौटे थे, ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको याद रखना है 9 जनवरी को लौटे थे। वर्ष की अभी हम बात करते हैं, लेकिन 9 जनवरी को लौटे थे तो 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है इनके लौटने के उपलक्ष्य में? तो याद रखना है कि 9 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? 9 जनवरी को हम मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। और प्रवासी भारतीय दिवस अभी हाल ही में मनाया गया है और इस संदर्भ में ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस की जब बात करते हैं, पहला प्रश्न यही बनता है कि प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो कहाँ पे मनाया गया इस बार का? तो इस बार का जो प्रवासी भारतीय दिवस था वो मध्य प्रदेश के इंदौर में मनाया गया, ठीक है, पहली बात। अब अगर मनाया गया तो यहाँ पे एक कोई मुख्य अतिथि रहा होगा, एक कोई विशिष्ट अतिथि रहा होगा। मुख्य अतिथि की बात करें तो नोट कर लेना है आपको, मुख्य अतिथि रहे हैं गुयाना के राष्ट्रपति जिनका नाम है डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ये मुख्य अतिथि के तौर पे रहे हैं। विशिष्ट अतिथि के तौर पे यदि हम बात करें तो सूरीनाम के राष्ट्रपति थे जिनका नाम था चंद्रिका प्रसाद संतोखी। तो चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो सूरीनाम के राष्ट्रपति थे वो यहाँ पे विशिष्ट अतिथि के तौर पे आए थे, उनको भी आपको याद रखने की जरूरत है। एक प्रश्न और भी बन सकता है, एक प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि युवा प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? तो याद रखिएगा एक दिन पहले 8 जनवरी को मनाया जाता है युवा प्रवासी भारतीय दिवस। और युवा प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की एक सांसद थी, सिर्फ इतना याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया की सांसद जो है वो युवा प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि के तौर पे आई थी। इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से चीजों को देख, जोड़कर आप देख सकते हो महात्मा गांधी से जोड़ के कि महात्मा गांधी यहाँ पे आए। एक प्रश्न अक्सर आपसे पूछा जाता है कि महात्मा गांधी पहली बार कांग्रेस के अधिवेशनों में भाग कब लिए? महात्मा गांधी पहली बार कांग्रेस के अधिवेशनों में भाग कब लिए? ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी आपको याद रखना है कि भैया महात्मा गांधी जब भारत वापस आए थे उससे पहले ही एक बार आए थे और उस दौरान इन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया था। वो वर्ष याद आना चाहिए, कांग्रेस का अधिवेशन याद आना चाहिए कि कौन सा अधिवेशन था और उस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, यह भी आपको पता होना चाहिए। यह आपका होमवर्क है, अनिवार्य रूप से आपको सबमिट करना है। किन दो लेखकों को इकतीसवां और बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला है, बताइएगा। किन दो लेखकों को इकतीसवां और बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला है, बताएं। फास्ट जवाब।
किन दो लेखकों को इकतीसवां और बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला है? देखो इकतीसवां की यदि हम बात करें तो याद रखिएगा इकतीसवां मिला था मधु कांकरिया को, ठीक है, मधु कांकरिया को। और बत्तीसवां की यदि हम बात करें तो माधव को मिला था, इनका नाम है पूरा यहाँ पे गलत लिखा है, इनका नाम है माधव हाडा। तो याद रखिएगा माधव हाडा और मधु कांकरिया को यह पुरस्कार मिला है, इसको बताइएगा। 2022 एटीपी फाइनल्स एकल खिताब किसने जीता है? 2022 एटीपी फाइनल्स खिताब किसने जीता है? Rafael Nadal, Casper Ruud, Novak जोकोविच या कार्लोस अल्कराज? बताइएगा, फास्ट जवाब देना है। चले 2022 एटीपी फाइनल्स एकल का खिताब किसने जीता है आपको बताना है। याद रखिएगा ये जीता नोवाक जोकोविच ने, इसको बताइएगा। निम्नलिखित में से किस समूह ने, आ, इसको थोड़ा सा एक बार देख लेता हूं, इसमें शायद शाब्दिक त्रुटि है, स्पेशल है ये, यहाँ पे थोड़ा सा गलत, स्पेशल है ये, ये याद रखिएगा। Special loss and damage fund स्थापित करने पर सहमति जताई है, बताइए, फास्ट जवाब दीजिएगा इसका भी। Special loss and damage fund स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की है किसने? याद रखिएगा कॉप 27, ब्रिक्स, जी ट्वेंटी या आसियान, इसका सही उत्तर है कॉप 27, इसको बताइएगा। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है? बताइएगा। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है ये आपको बताना है। चलिए बताइएगा, फास्ट जवाब दीजिएगा। यहां पे आपको बता दें, यहां पे आपको बता दें इनका नाम है लॉस, लॉन्स नायक मंजू, डी विकल्प सही उत्तर है, इसको बताइएगा। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में वर्ष 2022 की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीत ली है? देखो घरेलू जो हमारा क्रिकेट होता है उसमें रणजी ट्रॉफी हो गया, विजय हजारे ट्रॉफी हो गया और ये आपका सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये महत्वपूर्ण है, इन तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए बताइएगा किसने जीत लिया?
चार विकल्प दिए हैं, उन चारों विकल्पों के आधार पे आपको जवाब देना है, आपको बताना है कि किसने यह जीत लिया है। देखो इसमें एक टीम जो सबसे महत्वपूर्ण है वो आती है महाराष्ट्र की। तो इस तरह के प्रश्न यदि आपसे पूछ लिया जाए और आपको जवाब नहीं पता है तो आप महाराष्ट्र को यदि टिक करोगे निश्चित रूप से आपका जवाब सही रहेगा, गलत नहीं होगा, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चले तो इसका सही उत्तर है मुंबई। अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? फास्ट और क्विक जवाब। देखो दिवस से संबंधित है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बताने को नहीं है, इसलिए आपको तुरंत ही रिस्पॉन्स करना है। बताएं,
तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है और पिछले कई दिनों से आप सभी के लगातार कमेंट आ रहे थे। वैसे हमने पहले कई
बताइएगा अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस कब मनाया जाता है? 17 नवंबर को मनाया जाता है। सी विकल्प सही उत्तर है, इसको बताइए। आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन है? अच्छा प्रश्न है।
से आपको आज मैं
आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन है?
इसको लेकर कंप्लीट आपको मैं यहाँ पे गाइडेंस भी दूँगा, भी बताऊँगा और एनसीईआरटी आपको यहाँ से पूरी तरीके से समझ
बताएँ, चलिए बताइएगा।
के साथ समस्या है सभी की उन्हें एनसीईआरटी
याद रखिएगा ये नाम है शरत कमल।
ऐसे भी है जिसको लगता है कि एनसीईआरटी जो है मैंने पढ़ी
इसको बताइए कौन सा राज्य नॉर्थ ओलंपिक गेम्स 2022 का ओवरऑल टीम चैंपियन बना है? क्या बोला जा रहा? नॉर्थ ओलंपिक गेम्स 2022 का ओवरऑल टीम चैंपियन बना है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। और आपको बता दें ये आयोजन असम में हुआ था और उसी संदर्भ में आपसे ये पूछा जा रहा है कि कौन इसमें चैंपियन बना, बताएँ।
आ चुके हैं, आज आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और देखिए बहुत महत्वपूर्ण रोल इसलिए होता है कि कई बार जो होता है, जो हमारा फाउंडेशन होता है, वहाँ पे जाने अनजाने में हमने खुद काम नहीं किया होता है या फिर कहीं ना कहीं से हमारे जो एक लैक रह जाता है।
चलिए जवाब दीजिएगा। देखिए ये टॉप पे रहा यहाँ पे मणिपुर, ठीक है। अब मणिपुर टॉप पे रहा तो यहाँ पे कुछ चीजें आपको बता देता हूँ। जैसे मणिपुर के बारे में आपको पता होगा लोकटक झील, यहाँ पे एक झील देखने को मिलती है लोकटक झील। पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है ये, ये आपको पता होना चाहिए। आपको बता दें यहाँ पे छोटे-छोटे द्वीप, इसमें बहुत छोटे-छोटे द्वीप होते हैं ऐसे तैरते हुए, ठीक है। और ये जो तैरते हैं ना जिसपे, उसको बोला जाता है फुमडी। फुमडी एक प्रकार की घास होती है जिसपे तैरते हैं तो उसको फुमडी बोला जाता है। इन्हीं में एक नेशनल पार्क भी देखने को मिलता है, ठीक है, जिसका नाम है किबुल लामझाओ। नाम रखिएगा किबुल लामझाओ नेशनल पार्क ये आपको यहीं पे देखने को मिलता है। कहाँ पे? इसी लोकटक झील में आपको देखने को मिलता है किबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है ये, जो आपको मणिपुर में देखने को मिलता है। इसके साथ आपको बता दें यहाँ पे एक हिरण पाया जाता है जिसका नाम है संगाई हिरण। और ये जो संगाई हिरण है ये एकमात्र इसका आवास स्थल पूरे भारत में है, किबुल लामजाओ नेशनल पार्क। और यह जो है यह स्टेट एनिमल भी है एक राज्य का, यह भी आपको पता होना चाहिए। और ये जो स्टेट एनिमल है ये मणिपुर का स्टेट एनिमल है, ये आपको पता होना चाहिए। और वर्ष 1990 में, वर्ष 1990 में इस झील को, लोकटक झील को रामसर स्थल भी घोषित किया गया था। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड जो है उसमें भी यह शामिल है, तो इसको भी आपको याद रखने की जरूरत है। संगाई हिरण के बारे में पूछा जा सकता है, तो आपको बताना है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। तो इसका सही उत्तर है मणिपुर, और इतनी जानकारी मणिपुर से संबंधित। कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया, बताइए। कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? इस राज्य में अभी पिछले दिनों एटालिन जल विद्युत परियोजना को लेकर चर्चा चल रही थी। एटालिन जल विद्युत परियोजना काफी विवादित रही है। एटालिन के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता था दीक्षी जल विद्युत परियोजना, और दीक्षी तो सम, आ, यहाँ के लोगों को आ, स, आप कह सकते हो कि सौंप दी गई है, ये परियोजना कार्यरत है। तो दीक्षी जल विद्युत परियोजना हो गया, एटालिन जल विद्युत परियोजना हो गया, कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन हो गया, ये सभी इसी राज्य की परियोजनाएँ हैं, ये आपको पता होना चाहिए। बात कहाँ की हो रही है? बात हो रही है अरुणाचल प्रदेश की। तो अरुणाचल प्रदेश की कुछ जल विद्युत परियोजनाएँ हैं जो आपको पता होना चाहिए, जैसे कामेंग हो गया, एटालिन हो गया, दीक्षी हो गया। इसके साथ साथ जब अरुणाचल प्रदेश की बात आप करते हो तो यह जो है आप कह सकते हो नेशनल पार्क भी यहाँ पे काफी सारे हैं। यदि हम बात करें जैसे नामदफा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, और ये टाइगर रिजर्व भी है, विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व है ये, ये आपको पता होना चाहिए। मौलिंग यहाँ पे नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, मौलिंग नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। मौलिंग नेशनल पार्क के साथ साथ यदि हम बात करें तो यहाँ पे आपको मेहो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलती है, मेहो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलती है, केल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलती है। तो यह भी आपको याद रखने की जरूरत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कुछ ओल्ड एनसीईआरटी के लिए कुछ न्यू
एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है, बताइएगा।
फोटो कॉपी को ही अवेलेबल है, मैं आपको जो दिखा पाऊँगा वो पुस्तकें हमने उपलब्ध कराई हैं आज़ाद फोटो कॉपी से होगी।
फास्ट जवाब दीजिएगा।
और जो न्यू एनसीईआरटी है वो आपको।
प्रॉपर प्रिंटेड मिल जाएँगे जो प्रिंट अपर एनसीईआरटी होता है।
चार जवाब यहाँ पे हैं, मनिका बत्रा, अंकिता दास, श्रीजा अकुला या सुतीर्था मुखर्जी। याद रखिएगा इसका सही उत्तर है मनिका बत्रा, ये हमारी टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है, तो उस संदर्भ में भी आपको ये नाम याद रखने की जरूरत है। इसको बताइएगा, किस देश ने भारतीय नागरिकों को वीजा प्राप्त करने के लिए पुलिस निकासी प्रमाण पत्र जमा करने की छूट दी है? बताइएगा कौन सा देश है जिसने भारतीय नागरिकों को वीजा प्राप्त करने के लिए पुलिस निकासी प्रमाण पत्र जमा करने की छूट दी है?
पूरे का पूरा एनसीईआरटी की मिल जाएगी।
चलिए बताइएगा।
या हमारा जो आज़ाद पब्लिकेशन का टेलीग्राम ग्रुप है या हमारे जितने भी बैचेज हैं, बैच के अंदर
सऊदी अरब, कतर, मिस्र, संयुक्त अरब अमीरात, इनमें से सही क्या है आपको बताना है।
यदि पीडीएफ आपको चाहिए भी तो आपको मैं एक नंबर दिए दे रहा हूँ, उस नंबर
याद रखिएगा इसका सही उत्तर है सऊदी अरब।
पे आपको मिल जाएगा। ये नंबर है ना, यहाँ पे आप व्हाट्सएप कर देंगे तो ये पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा।
इसको बताइएगा, भारत ने मिस्र में कॉप 27 के मौके पर किस देश के साथ लीड आईटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? मिस्र में जो कॉप सम्मेलन हुआ, कॉन्फ्रेंस ऑफ फोर्टी ट्वेंटी सेवन हुई, उसमें बोला जा रहा है कि इस मौके पर किस देश के साथ हमने लीड आईटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है, आपको बताना है। बताइएगा,
ये प्राचीन भारत की है, ये वाली पुस्तक है, ठीक है। ये क्लास सिक्स की ओल्ड इसके राइटर हैं रवीना थापर जी।
फास्ट जवाब दीजिएगा।
बहुत।
याद रखिएगा इसका सही उत्तर है स्वीडन, बी विकल्प आपका सही उत्तर है। यहाँ मिस्र की बात हो रही है तो आपको पता होगा इस बार गणतंत्र दिवस के अवसर पर कल ही हमने चर्चा किया था, ये आप होमवर्क है, आप बताओगे, कल हमने चर्चा किया था, मतलब जो पिछला सेशन हमारा हुआ उसमें हमने चर्चा किया कि भाई गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस बार हमारे मुख्य अतिथि कौन होंगे, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। पिछले क्लास में चर्चा इसकी हुई है कि कौन होगा मुख्य अतिथि, ये आपको बताना है। और दूसरी बात, मिस्र की यहाँ पे बात हो रही है तो आप जब मैप जाके देखोगे तो लाल सागर की रेड सी की बात आएगी, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि रेड सी से कौन-कौन से देश हैं जो सीमा साझा करते हैं, वो आपको बताना है। यहाँ पे दो प्रकार के देश होंगे, एक अफ्रीका कॉन्टिनेंट के देश होंगे, एक गैर अफ्रीकी कॉन्टिनेंट के देश होंगे। तो वो दोनों आपको बताना है कि लाल सागर से सीमा साझा करने वाले कौन-कौन से देश हैं। इसके साथ-साथ एक जल संधि आपको देखने को मिलती है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका आपने सुना होगा, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में भी पूछा जाता है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन-कौन से देश शामिल हैं, वह भी आपकी जिम्मेदारी है कि आप जाके आपको देखना चाहिए। इन देशों के साथ-साथ इनकी राजधानियों का भी जिक्र आपको करना है, ठीक है। और हॉर्न ऑफ अफ्रीका हो गया, लाल सागर से जुड़े देश हो गए, इसके साथ-साथ यहाँ पे एक जल संधि भी देखने को मिलती है।
और इस जल संधि का क्या नाम है यह भी आप बताओगे। ठीक है, ये आपका होमवर्क है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन-कौन से देश आते हैं, इस रीजन में कौन सी जलसंधि देखने को मिलती है जिसके माध्यम से आप लाल सागर को जा सकते हैं, वो जलसंधि कौन सी है और लाल सागर से कितने देश सीमा साझा करते हैं ये आपको बताना है। कहीं ना कहीं आप देख रहे होंगे कि भूगोल के आज के समय में भूगोल के जो प्रश्न बन रहे हैं वो इसी संदर्भ के बन रहे हैं, इसी प्रकार के प्रश्न बन रहे हैं और ऐसी चुनौतियों को लेकर आपको तैयार रहने की जरूरत है जिससे आप इस प्रकार के प्रश्नों का जवाब दे सकें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक पर्सपेक्टिव
ग्लोबल मीडिया कांग्रेस का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया, बताइएगा।
ये बहुत थोड़ा डिटेल में है,
ग्लोबल मीडिया कांग्रेस का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया?
मेंस में लिखना है, कुछ भी लिखना है, तो इसलिए वो उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।
याद रखिएगा यह आयोजित किया गया अबू धाबी में।
और ये बुक डिटेल में जिनको आप पढ़ेंगे तो आपकी सारी चीज़ें हो जाएंगी।
ठीक है, इसको बताइएगा। मून रॉकेट आर्टेमिस वन किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? मून रॉकेट आर्टेमिस वन किस देश द्वारा लॉन्च किया गया आपको बताना है। चलिए बताइएगा, मून रॉकेट आर्टेमिस वन किस देश द्वारा लॉन्च किया गया है?
आपकी ये समकालीन विश्व इतिहास
चलिए, आर्टेमिस मिशन की बात यहाँ पे हो रही है और आर्टेमिस मिशन के बारे में जो पुराने छात्र हैं आपको पता होगा कि आर्टेमिस मिशन के बारे में हमने बहुत अच्छे से आपको बताया था कि ये नासा का मिशन है और जब नासा का मिशन है तो ये किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी है? ये अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है, ये आपको पता होना चाहिए। आपको पता होगा मैंने जाक्सा के बारे में आपको बताया है, मैंने सी एन एस ए के बारे में आपको बताया है, मैंने सी एन ई एस के बारे में आपको बताया है और मैंने रॉस कॉस्मोस के बारे में आपको बताया, रॉस कॉस्मोस के बारे में मैंने आपको बताया है। इसके अतिरिक्त आप इसरो के बारे में तो जानते ही होंगे। तो कई सारी देशों की अंतरिक्ष एजेंसियां, ठीक है, जो चर्चा में रहती हैं, जैसे यूरोपीय यूनियन की जो स्पेस एजेंसी है उसके बारे में मैंने आपको बताया। तो कहने का मतलब है कि जो विभिन्न देशों की अंतरिक्ष एजेंसियां हैं उनके नाम पता होने चाहिए कि किस अंतरिक्ष एजेंसी का संबंध किस देश से है। ठीक है, चलिए इसको बताइए, नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य किसे नियुक्त किया गया है?
क्या क्या करते हैं, ठीक है। तो ये आपके इतिहास का सेगमेंट हो गया। अब दो किताबें ये आपकी
नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? चार नाम है, एन के सिंह, विशाल नारायण, दुब्बरी सुब्बा राव या अरविंद बिरमानी। याद रखिएगा अरविंद बिरमानी को नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया है। इसको बताइएगा, किस राज्य ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत विस्तार अधिनियम लागू कर दिया है? पंचायत विस्तार अधिनियम जिसको पेसा भी कहते हैं, इसको किसने लागू कर दिया है आपको बताना है। चार विकल्प हैं, उस आधार पर आपको जवाब देना है।
भारत की सभ्यता को भी जैसे सांस सभ्यता मेसोपोटामिया हो गया, या फिर जो आसपास की सभ्यताओं से तुलनात्मक जुड़ाव भी देख पाएँगे।
चलिए बताइएगा, किस राज्य ने, अब देखो ये राज्य वही हो सकता है ना जहां पे अनुसूचित क्षेत्रों का बाहुल्य है, और अनुसूचित क्षेत्रों के बाहुल्य वाले राज्य की यदि हम बात करें तो इसमें मध्य प्रदेश प्रमुखता से आता है और इसको मध्य प्रदेश ने लागू किया है।
करनी चाहिए, इससे आपकी जो बहुत अच्छी हो जाएगी और इसमें थोड़ा सा विश्व का
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको बताइएगा, स्विट्जरलैंड पर्यटन के मैत्री राजदूत किसे नियुक्त किया गया है?
प्रवेश द्वार
इसमें थोड़ा सा शायद एरर है, शाब्दिक पर्यटन के मैत्री राजदूत, यह है पर्यटन गलत लिख दिया है इन्होंने, पर्यटन की बात हो रही है। स्विट्जरलैंड पर्यटन के मैत्री राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है आपको बताना है।
अब की ओर बढ़ेंगे, भूगोल को लेकर के चलेंगे, इतिहास को लेकर चलते हैं।
चलिए बताइएगा, चार नाम दिए हुए हैं और आपको बता दें ये नियुक्त किया गया है नीरज चोपड़ा को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। झारखंड का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ये आपसे जुड़ा प्रश्न नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी हमें देख लेना है, कम से कम पता होना चाहिए कि कौन सा राज्य कब बना है, उस संदर्भ में आपको पता होना चाहिए। तो बताएं,
आपको सिक्स सेवन एट की ओर
याद रखिएगा ये मनाया जाता है 15 नवंबर को। यदि आपको नहीं भी पता है, आप यूपी का एग्जाम दे रहे हो या बिहार का, तो आपके लिए ये नहीं है, ठीक है, इसको बताइए। संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार नवंबर 2022 तक वैश्विक जनसंख्या कितनी है? नवंबर 2022 तक वैश्विक जनसंख्या कितनी है आपको बताना है। चलिए बताइएगा।
क्लास सिक्स की ये भूगोल की देश और निवासी भाग एक
याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र की माने तो नवंबर 2022 तक वैश्विक जनसंख्या 8 बिलियन है। 8 बिलियन लोग इस पृथ्वी पर हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसको बताइए, राष्ट्रीय प्रेस दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अच्छा प्रश्न है, बताएं राष्ट्रीय प्रेस दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है?
चीज़ें आपको लेनी चाहिए।
राष्ट्रीय प्रेस दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है?
एन सी I T में है सारी की सारी, आपको एक बार दिखा देते हैं।
राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? चार तिथियां दी हैं नवंबर माह की, आपको बता दें राष्ट्रीय प्रेस दिवस की जब बात करते हैं 16 नवंबर को मनाया जाता है। एक जानकारी और आपका होमवर्क है, आपको करना भी चाहिए। जब बात आ रही है प्रेस की, तो आपने इतिहास में, आधुनिक भारत के इतिहास में पढ़ा होगा ना प्रेस की स्वतंत्रता का मुद्दा, तो क्या आप बता सकते हो कि प्रेस पे अंकुश जो लगाया गया था वो किसके समय में अंकुश लगाया गया था प्रेस की स्वतंत्रता पर, और प्रेस की स्वतंत्रता को बहाल किसने किया? दोनों चीजें आपको बतानी है कि प्रेस की स्वतंत्रता पर अंकुश किसके द्वारा लगाया गया था और प्रेस की स्वतंत्रता को बहाल किसने किया है, दोनों चीजें आपको बतानी है। क्योंकि इतिहास के संदर्भ में जब आप गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में अध्ययन करते हैं, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, इसके बारे में पूछा जाता है, तो इसको भी आपको जाके देखना है। इसको बताएं, भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
फिजिकल ज्योग्राफी वाला सेगमेंट है सारा, जियोमॉर्फोलॉजी वगैरह ये सारा कुछ है यहाँ पे।
बताइएगा। भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है?
से करा रखा है, तो एक किताब आपको ये है।
इसके बाद आपकी भूगोल के
चार नाम दिए हुए हैं, पीवी सिंधु, अर्चिता शरद कमल, मीराबाई चानू या मैरी कॉम। याद रखिएगा ये नियुक्त किया गया है मैरी कॉम को, तो डी विकल्प इसका सही उत्तर है। इसको बताओ, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसको प्रदान किया जाएगा? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की बात हो रही है, महत्वपूर्ण पुरस्कार है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए बताइएगा,
प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग, सरकार के
याद रखिएगा ये दिया जाएगा शरद कमल अंचत, ठीक है, और इनका नाम भी थोड़ा सा टिपिकल है, याद रखिएगा, अंचता शरद कमल बोला जाता है, लेकिन कहीं कहीं शरद कमल अंचता लिखा है, ज़्यादातर जगहों पे अंचता शरद कमल नाम से ही जानी जाती हैं, तो डी विकल्प सही उत्तर है। इसको बताइए।
इलेवन ट्वेल्थ आपको कर
चलिए आगे बढ़ते हैं, इस, इसका तो रिपीट हो गया।
वो रिवीजन भी होगा और
इस प्रश्न का जवाब बताइएगा,
जो कंफ्यूजन बना रहता है वो आपका खत्म करना सारी करेंगे किताबें, ठीक है। एक आपकी ये
क्या बोला जा रहा है? ICC men's T twenty world cup 2022 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसे चुना गया?
जो है कंप्लीट हो जाती है।
बताएं। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट की बात हो रही है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बात हो रही है, बताएं।
है आपका ये ग्यारहवीं की पुस्तक है, सरकार की अनुशासन है।
आपने देखा था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बारे में कि इंग्लैंड ने जीता, ठीक है, इंग्लैंड विजेता रहा इसका। और यदि हम पुरस्कार की बात करें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट, तो ये दिया गया था सैम करन। सैम करन इंग्लैंड के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, उनको यह पुरस्कार दिया गया था। इसको बताइएगा, किस समूह ने अगली वैश्विक महामारी से निपटने के लिए 1.4 बिलियन डॉलर का फंड जो है वो लॉन्च किया है? बताएं कौन सा समूह है जो वैश्विक अगली वैश्विक महामारी से निपटने के लिए 1.4 बिलियन डॉलर का फंड लॉन्च किया है, आपको बताना है।
आपका जो है इसमें एक एक टॉपिक दिए गए हैं और ये सारे टॉपिक यहाँ पे कवर किए गए हैं।
याद रखिएगा ये लॉन्च किया है जी ट्वेंटी ने, और जी ट्वेंटी आप जानते हैं बहुत महत्वपूर्ण संगठन है, भारत के संदर्भ में भी इस वर्ष महत्वपूर्ण है, तो इसको अच्छे से देखना है। इसको बताएं, विज्ञान के लिए उनकी विशिष्ट सेवाओं के लिए ब्रिटेन के रॉयल ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया? ब्रिटेन के रॉयल ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है, आपको बताना है। चले बताएं,
ये भी बहुत अच्छा रहेगा, कैसे रेफरेंडम होता है जनमत को लेकर के।
ब्रिटेन के रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया? रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट, याद रखिएगा, रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया?
तो यहाँ पे थोड़ा सा I R का
याद रखिएगा इनका नाम है वेंकी रामाकृष्णन, ठीक है, सी विकल्प इसका सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने का कॉन्ट्रैक्ट किसे मिला है? देखो इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि जब संसद भवन के निर्माण की बात आई थी, नए संसद भवन के, तो पूछा गया था, एक परीक्षा में पूछा गया था कि नए संसद भवन के निर्माण का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो किसको मिला है, तो इस संदर्भ में यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो बताएं,
एक है हम अपना शासन कैसे चलाते हैं,
मल्टी लॉजिस्टिक पार्क बनाने का कॉन्ट्रैक्ट किसे मिला है?
स्टोरी में
याद रखिएगा ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है रिलायंस इंडस्ट्री को, तो ये विकल्प सही उत्तर है। इसको बताओ,
ये मतलब करेंसी जुड़ी है कि आपकी
किस देश को संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपनी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है? किस देश को अमेरिका ने अपनी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है, आपको बताना है। चले बताइएगा।
राष्ट्रीय की तरह भारत में रक्षा ये सारी चीज़ें लेकिन विदेश नीति
याद रखिएगा इसने हटाया है भारत को। भारत को जो है यूएसए ने अपनी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लाइफ साइंस डेटा के लिए भारत के पहले रिपोजिटरी का नाम क्या है बताइएगा।
चीज़ें हैं जैसे
लाइफ साइंस डेटा के लिए पहले रिपोजिटरी का नाम क्या है आपको बताना है।
ज़रूरत पड़ती है, कई बार मेन इंफॉर्मेशन करते समय ज़रूरी है, इंटरव्यू में ज़रूरी है।
याद रखिएगा इसका नाम रखा गया है Indian biological data centre, Indian biological data centre. आगे बढ़ते हैं। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को किस शहर में हरी झंडी दिखाई गई? वंदे भारत एक्सप्रेस तो आपने सुना ही होगा। तो बोला जा रहा है दक्षिण भारत की पहली जो वंदे भारत एक्सप्रेस है उसको किस शहर में हरी झंडी दिखाई गई बताइएगा।
क्या है विदेशी स्वास्थ्य एजेंसी
याद रखिएगा ये शहर है आपका बेंगलुरु, बेंगलुरु से इसको हरी झंडी दिखाई गई। तो 50 प्रश्नों की जो सीरीज थी वो यहीं पे समाप्त तो होती है आज की। और इसी प्रकार से इस सेशन से जुड़े रहें, जो भी आपकी राय है अवश्य दें। निश्चित रूप से इस सेशन को और बेहतर बनाने का प्रयास होगा और प्रश्नों से संबंधित डिटेल जो है मैक्सिमम डिटेल भी आपको बताई जाएगी। ठीक है, चलिए धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
ये भी आपकी।